नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। कितना जानते हैं आप पटोला साड़ी के बारे में? दोस्तों, भारतवर्ष में एक से बढ़कर एक फैशन की चीज़ें पॉपुलर हुई है, जिसकी दीवानी पूरी दुनिया है। इसी फैशन की दीवानगी में एक नाम आता है पटोला साड़ी का। आपने हाल फिलहाल में यह गाना तो सुना ही होगा, तू निकले पटोला बनके। ज़ाहिर तौर पर यह पॉपुलर गाना पटोला शब्द को आपके दिमाग में अंकित कर गया होगा, पर असल में यह शब्द पंजाब के बजाय गुजरात के हथकरघा उद्योग से निकला है। जी हाँ, गुजराती हस्तकला में ही पटोला साड़ियाँ बनती है और इसकी खासियत यह है कि इनकी नकल आप नहीं कर सकते, अन्यथा आपको जेल की हवा खानी पड़ सकती है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। पटोला साड़ी का एक समृद्ध इतिहास रहा है। ग्यारहवीं सदी में सोलंकी शासक राजा भीमदेव की पत्नी रानी उदयमती अपने समय में बेहद खूबसूरत और फैशन आइकॉन थी। बाद में उनका देहांत हुआ। राजा भीमदेव ने रानी की याद में बाव नामक बावड़ी का निर्माण कराया। आप इस बावड़ी की खूबसूरती इसी से जान लीजिए कि यूनेस्को ने इसे वर्ल्ड हेरिटेज में शामिल किया है। तकरीबन चौंसठ मीटर लंबी, 27 मीटर गहरी और 20 मीटर चौड़ी इस बाव को अपने आप में खास माना जाता है। इसकी नक्काशी में मजदूरों को कई साल का समय लगा था। अब आप कहेंगे कि मैं इस बावड़ी का वर्णन क्यों कर रही हूँ, तो यह जान लीजिए कि पटोला साड़ियों की नक्काशी इसी बाव की नक्काशी से मिलती जुलती है। पटोला साड़ियों पर चार आकृतियों को नक्काशी वाले स्टाइल में बनाया जाता है। खास बात यह है कि राजतंत्र में केवल रानियां और राजकुमारियां ही यह डिज़ाइन अपनी साड़ी पर बनवा सकती थी। बाद में तकरीबन अढ़ाई सौ बुनकरों ने पटोला साड़ी की कला को आगे बढ़ाया। हालांकि उन्होंने इस राज को खोला नहीं और पटोला साड़ी की निर्माण विधि को खुद तक सीमित रखा। आप इस साड़ी की खासियत यूँ ही समझ लीजिए कि दो मजदूर चार से पाँच महीने में मात्र एक साड़ी बना पाते हैं। इसमें हाथी, पीपल की पत्ती, नर्तकी, जल में उगने वाले पौधे, टोकरी, सज्जा, दोहरी रेखाओं इत्यादि के साथ बनने वाली पटोला साड़ी एक निश्चित क्रम में बनाई जाती है। यह भी खास बात है कि अगर आप पटोला साड़ी पहनना चाहते हैं तो दो साल से पहले आपको इसका ऑर्डर देना पड़ता है और आपको कई बार तो तीन साल से अधिक का वेटिंग पीरियड भी मिलता है। इसकी खासियत यूं ही समझ जाइए कि डब्ल्यू टी ओ में भी जी आई नंबर के द्वारा यह रजिस्टर है। इसका मतलब है कि इसकी कोई नकल नहीं कर सकता। इसकी कीमत भी अपने आप में खास होती है। इसकी कम से कम साड़ी आपको डेढ़ लाख रुपए तक में मिलेगी, जबकि साड़ी की अधिकतम कीमत पाँच लाख तक है। अधिकतर इस, इसके ग्राहक विदेशी ही होते हैं। हालाँकि यह साड़ी मज़बूत भी बहुत होती है और इसे आपके परिवार की कई पीढ़ियाँ पहन सकती है। कहते हैं कि सौ साल तक यह साड़ी फटती नहीं और ना ही इसका कलर फेड होता है। कहते हैं कि सौ साल तक यह साड़ी फटती नहीं और ना ही इसका कलर फेड होता है। पटोला साड़ी पर पाँच रुपये का एक डाक टिकट भी जारी किया गया है और इसके बुनकरों को राष्ट्रीय सम्मान से नवाजा गया है। पाटन शहर में एक म्यूजियम बना है, जिसमें पटोला साड़ियों का इतिहास बताया गया है। निश्चित रूप से भारत की बेहद मशहूर कला को आगे जारी रहना चाहिए। तो दोस्तों, इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।